आज हम जैसे हो गए हैं, क्या यही हमारी नियती है या दुरभाग्य है? जिस शहरी समाज में हम रहते हैं, क्या जीवन की पूनक्षमता की खोच करना ही हमारी विवस्ता है? या किसी ऐसे व्यक्ती की खोच करना, जो हमें उस विचार तक लेकर जा सके? परम का मुल्बूत विचार, जिसे आप जीवन की पूनक्षमता कहते हैं, यही हमारी विवस्ता क्यों है? क्या किसी समाई यह बहुत अलग था? एक आदुनिक समाज ऐसा क्यों हो गया है? कई समाज हुआ करते थे, यह संस्कृती ऐसी हुआ करती थी, आपको इस देश का इतिहास पता है, लगभग छे, आठ हजार साल पहले, जब सबसे पहले आरियों का हमला हुआ, जिन लोगों ने हडपा और महंजदारों का निर्मान किया, उनमें साफ तोर पर उंची बुद्धी थी, ठीक है? मुझे यकीन है कि आपने हाई स्कूल की अपनी किताबों में भी यही पढ़ा होगा, अंग्रेजों ने यह स्कूली किताबों में लिखा था, और उन्होंने कहा हडपा और महंजदारों में बहुत ही व्यवस्थित गटर थे, अंग्रेज केवल इसी में रूची रखते हैं कि वे अपने मल मूत्र को कैसे संभालते थे, उनके लिए यही माइने रखता था, क्योंकि उनकी गटर व्यवस्था इतनी बुरी थी कि वे कुल मिलाकर यही सोच पाए, उन्होंने ये क्यों नहीं सोचा कि लगभग 6,000 साल पहले, अगर लोगों ने ऐसे जटिल स्थान, ब उनके जीवन का अनुभव क्या था, कि वे इतने संतुष्ट थे, उन्होंने अध्भुद नगर बनाए, और उनके पास अपनी रक्षा के लिए कोई सेना नहीं थी, यानि वहां के लोगों की जेतना कैसी रही होगी, वे कैसे जीते थे, नहीं, उनके पास अच्छे गटर आप स्कूल की किताबों में यही पढ़ते हैं, मैंने भी किताबों में यही बकवास पढ़ी थी, तो ऐसा क्यों हैं कि हम इंसानी अनुभव को अंदेखा कर रहे हैं और हमारी बनाई सडकों और गटर व्यवस्थाओं पर इतना ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, हाँ, उन ची इंसानी अनुभव को गहरा बनाने की बात नहीं कर रहा, इंसानी अनुभव को कैसे गहरा बनाया जाए, आज इसका मतलब यही है कि लोग फोन पर लगे रहें और सब कुछ उसी के जरिये देखें, ये बस आपको चका चौंद कर रहा है, लेकिन ये किसी भी तरह आपके अ हर कोई शिक्षित हो रहा है, इस पीडी तक शिक्षा का अधिकार जैसा कुछ नहीं था, अगर कोई व्यक्ति बस अपने पशुओं को चराते हुए घूमना चाहता था, तो वो ऐसा कर सकता था, अब ऐसा नहीं है आज अस धर्ती पर हर मनुश्य का किसी देश से संबंध जरूर होना चाहिए, वो इतने बड़े ग्रह पर यूहीं कहीं नहीं रह सकता लगभग सौ साल पहले, साथ प्रतिशत से ज्यादा लोग किसी देश से संबंध नहीं रखते थे, वो बस रहते थे अब आपका एक देश से संबंध होना ही चाहिए, अगर आप किसी देश से संबंध रखते हैं, तो राश्टर के हित में आप एक बड़े समाज की सेवा करते हैं नई, लोग बस यूहीं क्यों नहीं रह सकते नई, कोई भी खुद से नहीं चीश सकता हम मानव जीवन का महत्व कम करके किसी दूसरी चीज को ज्यादा महत्व पूर्ण बना रहे हैं नई, जीवन का अकेला और एक मात्रो देश ये है कि जीवन का ये टुकड़ा अपनी अंतिम संभावना तक पहुंचे चाहे आप एक केंचुआ हों, या एक टिड़ा, या एक पक्षी, या एक पशु, या एक पेड, या एक मनुष्य जीवन के हर रूप का यही एक मात्रो देश है कि वो अपनी पूर्ण शमता तक विक्सित होना चाहता है कुछ और नहीं बनना चाहता शायद आप इस पेड को देखकर सोचें, अरे मैं फूल लेकर पूजा कर सकता हूँ या आप उस पेड को देखकर सोचें, अरे इससे अच्छा फरनिचर बन सकता है लेकिन ये पेड फरनिचर के बारे में नहीं सोच रहा ये तो बस अपने पूरे आकार और पूरी शमता तक विक्सित होना चाहता है, है ना? आपके मन में फरनिचर के विचार हो सकते हैं इसी तरह, अगर मैं आपकी ओर देखूँ आपके पिता, आपके ओर देख कर सोचें, ये क्या बनेगा? ये उनके विचार हो सकते हैं? नई, इस जीवन के ऐसे कोई विचार नहीं है ये जीवन तो बस अपनी पूर्ण संभावना में खिलना चाहता है उस संभावना के लिए दुनिया में दुर्भागे से बहुत बहुत ही कम मौके हैं बहुत ही कम, बाकी हर चीज आपको पहिये का एक पुर्जा बना रही है